फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए Finnovationz अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के एक्स्ट्रा डोज सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है Reliance Industries के ओनर Mukesh Ambani और उनकी कंपनी पर Share Market regulator SEBI ने 40 crore रुपीस की पेनल्टी लगाई है। SEBI ने नवंबर 2007 में रिलायंस पेट्रोलियम लिमिटेड के स्टॉक ट्रेडिंग में कथित गड़बड़ी को लेकर ये कार्रवाई की है। इस मामले में SEBI ने Reliance Industries पर 25 crore रुपीस का और Mukesh Ambani के साथ दो और यूनिट्स पर 15 crore रुपीस का जुर्माना लगाया है। इतना ही नहीं, SEBI ने नवी मुंबई एसईजेड प्राइवेट लिमिटेड से 20 crore रुपीस और मुंबई एसईजेड लिमिटेड को 10 crore रुपीस का जुर्माना देने को भी कहा है। आपको बता दें कि ये मामला नवंबर 2007 में आरपीएल शेयर्स की कैश एंड फ्यूचर सेगमेंट में बाइंग और सेलिंग से जुड़ा है, जिसमें रिलायंस पेट्रोलियम लिमिटेड के शेयर्स की कैश एंड फ्यूचर्स बाइंग में गड़बड़ी पाई गई थी। नेक्स्ट अपडेट है, रिकॉर्ड हाई को छूने के बाद देश का Foreign Exchange Reserves 25 December को खत्म हुए हफ्ते में 29 crore डॉलर घटकर 580.84 Billion डॉलर्स रह गया। इससे पहले 18 December को खत्म हुए हफ्ते में Foreign Exchange Reserves 2.56 Billion डॉलर्स बढ़कर 581.13 Billion डॉलर के ऑल टाइम रिकॉर्ड हाई को टच कर गया था। आरबीआई द्वारा जारी डेटा के अकॉर्डिंग इस हफ्ते में फॉरेन करेंसी एसेट्स में कमी की वजह से Foreign Exchange Reserves में कमी आई है। Foreign currency assets total foreign exchange reserves का इंपॉर्टेंट पार्ट होती है। रिजर्व बैंक के वीकली डेटा के अकॉर्डिंग इस हफ्ते में एफसीए 25.3 crore डॉलर घटकर 537.47 Billion डॉलर्स रह गया। एफसीए को डॉलर में शो किया जाता है, लेकिन इसमें यूरो, पाउंड और येन जैसी दूसरी फॉरेन करेंसीज भी शामिल होती हैं। इसके अलावा 25 December को खत्म हुए हफ्ते में देश की गोल्ड रिजर्व वैल्यू 30.8 crore डॉलर घटकर 36.71 Billion डॉलर्स रह गई। Foreign Exchange Reserves के सेंट्रल बैंक्स द्वारा रखा गया फंड्स या अदर एसेट्स होती हैं, जिनका इस्तेमाल जरूरत पड़ने पर लायबिलिटीज का पेमेंट करने में किया जाता है। सफिशिएंट Foreign Exchange Reserves एक हेल्दी इकोनॉमी के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट अपडेट है, लॉकडाउन हटने के बाद इकोनॉमी में तेजी से इंप्रूवमेंट दिखने लगा है। इसका सीधा असर गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स यानी GST के रेवेन्यू में भी आया है। December 2020 में 1.15 lakh crore रुपीस का रिकॉर्ड GST collection हुआ, जो नए टैक्स सिस्टम लागू होने के बाद सबसे ज्यादा है और December 2019 के कंपैरिजन में 12% ज्यादा है। December 2020 में 1,15,174 crore रुपीस का रेवेन्यू रिसीव हुआ, जो नवंबर 2020 से 10% ज्यादा है। फाइनेंस मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग जुलाई 2017 में लागू GST का इससे पहले सबसे ज्यादा कलेक्शन अप्रैल 2019 में 1,13,866 crore रुपीस का हुआ था।
इस तरह लगातार तीसरे महीने GST collection 1 lakh crore से ज्यादा हुआ है। फाइनेंस मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग लॉकडाउन के बाद GST collection में record growth, fast economic reforms, GST fraud के अगेंस्ट नेशन वाइड कैंपेन और डिफरेंट सिस्टम चेंजेस के कंबाइंड एफर्ट्स का नतीजा है। आपको बता दें कि अप्रैल 2020 में पूरे देश में लागू लॉकडाउन के चलते GST collection सिर्फ 32,172 crore रुपीस रहा था। नेक्स्ट अपडेट है, अमेरिका और चाइना के बीच चल रही टेंशन के बीच चाइना को एक बड़ा झटका लगा है। American Stock Market से चाइना की तीन Major Telecom Companies बाहर होने जा रही हैं, यानी इन कंपनीज को delist किया जाएगा। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के अकॉर्डिंग बाहर होने वाली कंपनीज में China Mobile Limited, China Telecom Corporation और चाइना यूनिकॉम हांगकांग लिमिटेड शामिल हैं। इन कंपनीज के रिलेशन चाइनीज आर्मी के साथ पाए गए हैं। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के अकॉर्डिंग इन कंपनीज के शेयर्स की ट्रेडिंग 7 से 11 जनवरी के दौरान सस्पेंड रहेगी। साथ ही इन कंपनीज को delist करना शुरू कर दिया जाएगा। हालांकि डीलिस्टिंग से इन कंपनीज पर ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि ये सभी कंपनीज हांगकांग के Share Market में अलग से लिस्टेड हैं। नेक्स्ट अपडेट है, नए साल के पहले दिन Share Market हरे निशान पर बंद हुआ। सेंसेक्स 0.25% की तेजी के साथ 117.65 पॉइंट्स ऊपर 47,868.98 के लेवल पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी 36.75 पॉइंट्स यानी 0.26% की बढ़त के साथ 14,018.5 के लेवल पर बंद हुआ। ये इनका हाईएस्ट लेवल है। इस तरह मार्केट लगातार नौवें हफ्ते बढ़त के साथ बंद हुआ। आपको बता दें कि सेंसेक्स 1 जनवरी 2020 को 41,306.02 पर बंद हुआ था। स्टॉक एक्सचेंजेस के लिए साल 2020 काफी उतार चढ़ाव वाला रहा। मार्च 2020 में भारत में कोरोना वायरस महामारी ने दस्तक दी। कोरोना वायरस से Share Market भी बच नहीं सका। मार्च में जहां Share Market नीचे गिरा, वहीं साल के एंड में सेंसेक्स निफ्टी ने 2020 में हुए पूरे नुकसान की भरपाई कर ली। लीडिंग शेयर्स की बात करें तो अदानी पोर्ट्स, टीसीएस, आईटीसी, एमएनएम और एसबीआई के शेयर्स हरे निशान पर बंद हुए। वहीं ICICI bank, SBI life, HDFC bank, Titan और हिंडाल्को के शेयर्स लाल निशान पर बंद हुए। सेक्टोरल इंडेक्स पर नजर डालें तो बैंक, पीएसयू बैंक और फाइनेंस सर्विसेज लाल निशान पर बंद हुए। वहीं FMCG, IT, private banks, pharma, realty, media, auto और मेटल हरे निशान पर बंद हुए। यहाँ पर हमारा फिन पॉइंट एक्स्ट्रा डोज खत्म होता है। आप सभी को नए साल की शुभकामनाएं। नए साल के इस खास अवसर पर हम शुरुआत कर सकते हैं स्मार्ट इन्वेस्टमेंट की हमारे कोर्सेज पर मिल रहे खास ऑफर्स के साथ, जिसमें आपको मिल रहा है हमारे सभी कोर्सेज पर 50% का फ्लैट डिस्काउंट। जी हाँ, आपने सही सुना, पूरे 50% का फ्लैट डिस्काउंट। तो अब देर कैसी, अभी डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं और एनरोल करें हमारे कोर्सेज में, वो भी ह्यूज डिस्काउंट के साथ। और हाँ, देर ना करें क्योंकि ऑफर सिर्फ सोमवार 4 जनवरी तक वैलिड है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।